चार बैल और सिंग ये कहानी है इसोप फेबल्स की और मैं अम्मू अम्मू एन्यू चैनल पर आज इस कहानी को सुनाने के लिए आईए तो आईए सुनाती हूँ चार बैल और एक सिंग एक बार की बात है चार बैल दोस्त एक साथ रहते थे वो एक किसान के पास रहते थे सारा दिन वो ताकतवर बैल किसान के खेत में काम करते और रात को वो खुश-खुश होकर किसान उनको वादियों में घास चरने को छोड़ देता किसान अपने बैलों से बहुत खुश था कि मैं कितना किस्मत वाला हूँ कि मेरे पास इतने ताकतवर और अच्छे बैल है जो अपना काम कितनी शांती के साथ करते हैं और बैल भी आपस में हमेशा खुश रहते क्योंकि चारों दोस्त थे आपस में शाम को वो बात करते, अपने किसे सुनाते, कभी भी एक दूसरे को अकेला नहीं छोड़ते अब वही पर, जहां पर वादियों में ये बैल चरा करते, उसके पास में एक जंगल था, जहां पर एक सिंग रहता था उसने एक दिन ये मजबूत ताकतवर बैलों को देखा और सोचा, अहां, क्या मोटे हटे कटे बैल हैं, एक बैल अगर मैं खालू तो एक हफते तक मुझे शिकार न करना पड़े चलो, इनको मैं एक-एक करके खाता हूँ, ऐसा सोच उन में से एक-एक करके खाने की योजना बनाई, अब वहां पर बादियों में जो बैल चर रहे थे, उनको तो इस सब के बारे में कुछ मालूम नहीं था जब वहां पर सिंग पहुँचा तो एक बड़ी अजीब बात देखे, क्या देखा कि चारों बैल अपने अपने पीछे को एक साथ करके अपना मुझ चारों दिशाओं में करके चर रहे थे मतलब सिंग किधर से भी जाता, सामने कोई न कोई बैल पाता, उन सब के पीछे के हिस्से, पूछ वाला हिस्सा एक दूसरे से सटा हुआ था इस तरह से वो एक दूसरे की हिफाज़त कर रहे थे, अब सिंग ने बड़ी खोशिश की, लेकिन जिधर भी जाता उसे अपने सामने एक बैल दिखता, और बैल के तो इतने खतरनाक सींग थे, मालूम था कि अगर वो पास गया, तो चीर फाड़ कर एक मिनिट में बैल उसक चला गया, खिसी आये हुए सिंग को जाते देखकर, बैलो ने आपस में कहा, हम बहुत खुश किसमत हैं कि हम चार दोस्त हैं, हम चार दोस्त हैं, इसी लिए हमारी एकता के कारण आज हम बच गए, नहीं तो ये खुंखार सिंग हम सब को एक एक करके मार डालता, अब हर रोज सिंग को शिश करता, दूर से सोचने की कि क्या करें, क्या करें, इनको कैसे खाएं, लेकिन उनकी एकता के आगे कुछ न चलती, वो दूर से ही उनको ताका करता, एक दिन जब चारों बैल घास चर रहे थे, तो एक बैल का पैर दूसरे बैल के पैर पर गलती से लग गया, अब वो बैल चिलाया, अरे तुमने जानकर अपना भारी पैर मुझपे दे मारा, नहीं नहीं मैंने जानकर नहीं मारा बिलकुल जानके मारा जानके नहीं मारा मैं कह रहा हूँ न और दोनों की लडाई हो गई दोनों की लडाई को देखता बाकी दो भी आ गए और चारों आपस में लडने लगे अब सिंग दूर से जो देख रहा था उसने कहा कि अब ये जो चारो लड़ा रहना ये मेरे लिए बहुत अच्छा हो रहा है चारो शाम को जब घर गए किसान ने उनकी लटकी हुई सूरत देखी और कहा अरे तुम लोग को क्या हो गया तुम लोग तो ऐसे नहीं हो ये आपस में एक दूसरे के साथ बात भी नहीं कर रहे हो चलो बाई अपनी गलत फैमी जल्दी जल्दी तुम लोग दूर कर लोगे ऐसा आशा करता हूँ मैं अगले दिन जब चारो बैल फिर से वादियों में घास खा रहे थे अलग अलग दूर सिंग को अपना मौका मिला वो एक कोने से आया और एक बैल के उपर जपट्टा मारा गया और गप से पूरे बैल को खा गया कितना आसान था इस अकेले बैल को मारना चारों को एक साथ तो में कभी न मार पाता सिंग खुश हो कर सोचने लगा ऐसे करते करते उसने दो और बैल मार दिये आने वाले दिनों में तब एक ही बैल बचा था अब जब उस दिन आखरी बैल निकला घास चरने सिंग तयार बैठा था आओ बाबू आज तुमारी बारी है अब वो बैल क्या करता उसने बोला चप तक हम चार दोस्त थे ये नालायक हमको कुछ नहीं कर पाया आज मैं कितना अकेला और लाचार हूं रोने लगा जब सिंग उस पर जपता चीर भार कर खा गया क्यों क्योंकि वो चारों दोस्त एकता के बल को भूल गयते हैं दोस्त होना जीवन में बहुत जरूरी होता है और अच्छे दोस्तों के साथ दोस्ती बनाए रखना उससे भी ज़्यादा जरूरी होता है दोस्तों से हम कितना कुछ सीखते हैं हम खुश रहते हैं सुरक्षित रहते हैं वो हमें हमेशा मुसीबतों से बचाते हैं छोटी छोटी गलत फेहमियों से हमें लड़ाई करके दोस्ती नहीं तोडने चाहिए उससे हम अपना ही नुकसान करें इसलिए बच्चों मैं आशा बनाएंगे, अच्छे दोस्त बनाएंगे, भेर सारे दोस्त बनाएंगे और दोस्ती बहुत मजबूत बनाएंगे लाइक शेर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए मेरे आने का फिर से इंतजार करिए, कहनी सुनने के लिए धन्यवाद और अमू कहती है टाटा